Hi everyone, my name is Shahbaz Ali. Welcome back to my channel Tata Steel Vocational Training. Friend, इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका था जो है एप्लीकेशन के बारे में। Tata Steel Associate Engineer का एक नया रिक्रूटमेंट आया है 2023 के लिए, जिसका वर्क लोकेशन उड़ीसा में। तो अगर आप वो वीडियोस नहीं देखे हो, सारा कुछ मैं बताया हूँ, उसमें कौन एलिजिबल है, क्या सैलरी होगा, क्या जॉब लोकेशन है, आपका जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, सारा कुछ इस वीडियो में मैं बता चुका हूँ। अगर आप वो वीडियोस नहीं देखे हो, प्लीज़ जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो। अगर आप उसमें एलिजिबल हो तब यहाँ पर आप फॉर्म फिल कर सकते हो। इसका लास्ट डेट फॉर्म फिल करने का पंद्रह तारीख को है इसी मंथ का, तो जल्दी करिएगा आप। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि एप्लीकेशन फॉर्म में क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे और आपको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर अपडेट करने पड़ेंगे। ठीक है, अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म में देखोगे तो जितने भी स्टार मार्क्स है वो मैंडेटरी होता है। काफ़ी स्टूडेंट्स क्या करते हैं, स्टार मार्क्स को कुछ और लिख देते हैं। ठीक है, बस उस फील्ड को फिल करना ज़रूरी होता है। यहाँ पर पहले आप देख सकते हो जो have you appeared for any interview conducted by Tata Steel in the last six month. आपको यहाँ पर अगर आप Tata Steel में काम कर रहे हो और आपके पास लास्ट सिक्स मंथ उसमें इंटरव्यू दिए हो तो यहाँ पर यस नो करके आप चेक कर सकते हो। सेकेंड है आपका notice period. Notice period in the sense, अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो, अगर आपका एक महीने के बाद लीव करना चाहते हो, फिर दो महीने के बाद, तो आप यहाँ पर ही दे सकते हो। डेज में लिखा है तो प्लीज़ डेज में ही लिखना, फिफ्टीन डेज, ट्वेंटी डेज, तो ज़्यादा दिन का नोटिस पीरियड मत रखो आप। यहाँ पर मेरा सजेशन रहेगा आप टेन डेज या फिर फिफ्टीन डेज का नोटिस पीरियड डाल सकते हो। ठीक है, सेकेंड है आपका, आपका आधार कार्ड, आधार नंबर। अब यहाँ पर आधार नंबर आपको जो आधार नंबर देगा यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। ठीक, फिर आता है पर्सनल डिटेल्स। अब यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपका फर्स्ट नेम होगा, ठीक है, मिडिल नेम है, लास्ट नेम है, और फिर इसके बाद जेंडर है, देन कैटेगरी है। अब कैटेगरी में क्या है वो आप देख लीजिएगा यहाँ पर ही। ठीक है, कैटेगरी में आपका वही होगा जनरल, एस टी, एस सी, तो वो आप चेक कर लीजिए जैसे आपका रिक्वायरमेंट है। फिर आपका डोमिसाइल, काफ़ी स्टूडेंट्स का डोमिसाइल सर्टिफिकेट वो नहीं बना पाते। ठीक है, अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर ही चेक कर लिया किस, अ, डोमिसाइल के है। सर्टिफिकेट होना ज़रूरी नहीं है, बट का, डोमिसाइल का मतलब किस स्टेट से आप बिलोंग करते हो, किस स्टेट से आप बर्थ हो, वो आपका डोमिसाइल होता है। तो डिफरेंट लोकेशन यहाँ पे दिया है, मैक्सिमम सब कुछ एड्रेस यहाँ दिया है, तो जिस एड्रेस से आप बिलोंग करते हो उस एड्रेस को चूज़ यहाँ पर ही कर सकते हो। ठीक है, अब आता है विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क। अब विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क का मतलब होता है कि आपका, अ, बॉडी में क्या आइडेंटिफिकेशन है, जो बर्थ मार्क हो या फिर कुछ ऐसा कट हो, लगा हो, सर्जरी हो, जो आपका हमेशा रहेगा, वो होता है विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क। लेकिन काफ़ी बच्चे क्या करते हैं ना कि अगर मान लो कि तिल है, मोल है, सीना में है या फिर चेस्ट में है, पीछे बैक साइड है तो वो दे देते। भाई देखो जो विजिबल है ना आपके हाथ में, आपके आर्म्स में, आपके लेग के फुट फुट में, अगर वहाँ पर विजिबल है तभी आप वहाँ वहीं का ही आइडेंटिफिकेशन मांगते हो, ठीक है। कोई बच्चे पीछे दे देते हैं बैक में, अब एग्जाम देने जा रहे हो क्या पूरा शर्ट टी शर्ट निकाल के आप दिखाओगे क्या कि हाँ यहाँ पर ही मेरा मार्क है? कभी कोई चेक भी करेंगे तो ये अच्छा नहीं होगा आप लोगों के लिए, राइट। किसी का एक, एक ऐसा स्टूडेंट था, मेरा बैचमेट था, उसका बाल के अंदर एक कट मारा हुआ था, ठीक है, हेड में बाल के अंदर कट मारा हुआ था और उसका हेयर आ चुका था वहाँ पर ही, मीन्स उसका हेयर से वो कवर हो गया था, तो वो मार्क दे दिया था। अब जो एग्जाम देने गया तो उससे पूछा गया कि आपका कट मार्क है, तो पूरा बाल ऐसे करके दिखा रहा है, वो अच्छा नहीं लगता है, राइट, ठीक है। किसी किसी का कमर में होता है तो भाई वो पूरा टी शर्ट खोल के दिखाता है, किसी का थाई में रहता है तो पूरा पैंट खोल के दिखाता है, तो वो चीज़ होनी नहीं चाहिए। जो विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है, अगर आपके हाथ में है, पैर में है, जो दिख रहे हैं, अगर हाथ में तो टी शर्ट आप आराम से फोल्ड करके दिखा सकते हो, तो वही विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क देना आप, ठीक है। अब यहाँ देखो कैंडिडेट डेट ऑफ बर्थ, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है आप प्लीज़ यहाँ पे दे दीजिए। लेकिन यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जब सेलेक्ट करोगे ना तो देखना यहाँ पर ही डेट पहला है, मंथ एंड लास्ट में ईयर है, ठीक। कभी कभी क्या होता है मंथ पहले आता है, डेट बाद में आता है, तो यहाँ पे डेट पहले है, मंथ बीच में है एंड लास्ट में ईयर, तो उस चीज़ को आप ध्यान रखो। अब आता है पर्सन विथ डिसेबिलिटी। अगर आप आ, कोई प्रॉब्लम है आपको, अगर आपके पास मतलब पैर किसी का टूटा है या फिर कोई बोल नहीं पाता है, कोई चल नहीं पाता है, कोई देख नहीं पाता है, उसको बोलते हैं पर्सन विथ डिसेबिलिटी। तो आप उस कंडीशन में ब्लॉक कर, करते हो तो यहाँ पर ही आप चेक कर सकते हो, अदरवाइज आपको करने की ज़रूरत नहीं है। एन ए है, आप एन ए नॉट अटेम्प्ट आप यहाँ पर ही कर सकते हो। Currently monthly current monthly gross, आपका टोटल मंथली इनकम क्या है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करना, ठीक है। यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पे सेलेक्ट क्या दिया है। देखो यहाँ पे दिया है लेस देन और इक्वल ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। फिर दो बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार, पच्चीस से लेकर तीस हज़ार, फिर तीस हज़ार से लेकर पैंतीस हज़ार, ठीक, इतने ही दिया है आई थिंक. ओके, और दिया है तो जैसा आपको ठीक लगे जितना आपका सैलरी हो, ठीक है। आई होप कि आपके ज़्यादा ही सैलरी हो, ठीक है, तो अच्छा लगेगा आपको, ज़्यादा इनकम मिल सकता है। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देखो कॉन्टैक्ट डिटेल्स के बारे में। कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो आपका रहेगा, जो पहले आप देख रहे हो ईमेल आईडी, यहाँ पर आपका पर्सनल ईमेल आईडी होना चाहिए। ऐसे नहीं कि किसी और ईमेल आईडी आप यहाँ पर ऐड करो। अगर आपके पास पर्सनल ईमेल आईडी नहीं है तो प्लीज़ क्रिएट करो ताकि वो हर जॉब के लिए एप्लीकेबल हो, ठीक है। जो आपका आ, सभी यूज़फुल जॉब के लिए एक ईमेल आईडी बनाओ, ऐसे नहीं कि डिफरेंट ईमेल आईडी बना के कुछ फ़ायदा नहीं है। एक ही ईमेल आईडी बनाओ जहाँ पर वो जॉब के लिए सब कुछ रहे हो, ठीक है, आपका वैलिड ईमेल आईडी रहे। देन आपका यहाँ पर ही इंटर कैप्च, जो भी कैप्च है यहाँ पर इंटर कर देना अच्छे से, और यहाँ पर ही वेरीफाई ईमेल आईडी ज़रूर करना। एक बार आप यहाँ पर ईमेल आईडी लिखोगे ना तो यहाँ पर ही वेरीफाई का जो अभी ब्लू में है वो ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो उसको क्लिक करके आपकी ईमेल आईडी पे एक ओ टी पी आएगा, फिर कोड आएगा, आप यहाँ पर वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। एक बार वेरीफाई कर लीजिएगा तो ये चीज़ चेक हो जाएगा। उसके बाद यहाँ आता है मोबाइल नंबर। प्लीज़ अपना मोबाइल नंबर ही प्रोवाइड करना, किसी और का मोबाइल नंबर प्रोवाइड मत करना। या फिर घर में क्या होता है, किसी के पास एक मोबाइल होता है घर पे, तो वैसा कंडीशन है तो प्लीज़ अपना घर के ही दो। अगर आपके पास पर्सनली मोबाइल है तो आप अपना पर्सनल मोबाइल नंबर ही देना यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी टाइम क्या होता है घर का मोबाइल नंबर दोगे तो कॉल आ जाएंगे या फिर कुछ मैसेज आएगा तो आप नहीं देख पाओगे, ठीक। इसमें भी सेम इंटर कैप्स लगा के और वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक करके इसमें चेक कर लेना। फिर अगर मैं बात करूं एड्रेस के बारे में, तो एड्रेस यहाँ पर ही आप देख लेना, एड्रेस जो आपका है, जैसे कि आपका लैंडलाइन नंबर क्या है, और फिर अगर नहीं है तो इसका ज़रूरत नहीं है, लैंडलाइन नंबर का ज़रूरत नहीं होता, मत देना। और आपका हाउस नंबर क्या है, और then street, road number, village, city, state आपका क्या। तो देखो जिससे लिखा है वैसे ही लिखना। अगर आपका हाउस नंबर लिखा है, अगर आपका हाउस नंबर फोर है तो फोर देना, फाइव है तो फाइव देना। स्ट्रीट मतलब आपका गली का नाम क्या है, ठीक है, जो गली का नाम आपका रहेगा, गली बॉय नहीं, गली का नाम जो आपका रहेगा। और आपका सिटी जो है, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, वो आप देना, जैसे कि सिटी कुछ भी आप दे सकते हो यहाँ पर, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और इसमें तो स्टेट, यूनियन टेरिटरी आप यहाँ पे लिख सकते हो। यहाँ पे देखो आपका स्टेट रहेगा और आपका पिन कोड रहेगा, वो अच्छे से करना, ठीक। ऐसा नहीं कि पिन कोड आप गलत डाल दो, पिन कोड बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपका अच्छे से करने के लिए। जैसे आपका ऊपर एड्रेस होगा, सेम एड्रेस आपका अगर है तो इसमें चेक करके सेम एड्रेस आ जाएगा, अगर नहीं है तो यहाँ पे डिफरेंट एड्रेस आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे एकेडमिक क्वालिफिकेशन, अब देखिए अगर हम एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो मैंडेटरी है आपका यहाँ पर, जैसे कि मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ मैंडेटरी जो है वो आपका मैट्रिक है, मीन्स क्लास टेन मैंडेटरी है, मीन्स ये सबको करना ही है, सभी आपने किए होंगे क्लास टेन, राइट। तो यहाँ पर आपका स्कूल नेम, बोर्ड, यूनिवर्सिटी जो आपका बोर्ड रहेगा, मीन्स अगर आप झारखंड से हो जैक बोर्ड है, उड़ीसा का हो तो I don't, मुझे नहीं पता उड़ीसा का कौन सा बोर्ड है, उड़ीसा बोर्ड होगा, ठीक है। आप कब पास किए हो, ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पे दे सकते हो। और सेकेंडली है आपका marks in C G P A to be converted into percentage as per university, जो भी आपका मार्क्स होगा मीन्स सी जी पी ए को परसेंटेज में कन्वर्ट करके यहाँ पर परसेंटेज ही डालना, ठीक है। अगर आपका मान लेते हैं कि नाइन्टी सी जी पी है, ठीक है, नाइन सी जी पी है, तो परसेंटेज कन्वर्ट करना नाइन्टी हो जाएगा। अगर आपका टेन माना जाता है आपके कॉलेज में या फिर यूनिवर्सिटी में, तो आप अकॉर्डिंग वहाँ पे देख लेना क्या आपका कॉलेज मानता है। और दूसरा है यहाँ पे ट्वेल्थ का कोई मैंडेटरी दिया नहीं है, अगर आप फिल कर सकते हो ट्वेल्थ का फिल कर सकते हो। तो ये है एकेडमिक क्वालिफिकेशन का बस इतना। अब मैं बात करूँ आपको, ये क्या है technical qualification. Okay, candidate should apply against the domains in which three years of relevant experience, वो यहाँ पर ही बोला गया है। अब यहाँ पे देखिए हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपको फिल करने पड़ेंगे, राइट। आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है तो आप चेक करके जो भी आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वहाँ पे चेक कर सकते हो।
ठीक है फ्रेंड्स, अभी देखो आप हाईएस्ट हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। मैं आपको दिखा दूँ क्या क्या हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिखेंगे आपको। और देखिए B E B tech, B S C engineer, diploma in engineer, यही आई थिंक दो ही है, तो जो चीज़ से आप रिलेट करते हो यहाँ पर ही आप देख सकते हो। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि जब नोटिफिकेशन था वहाँ पर सिर्फ डिप्लोमा था, diploma in electrical, electronic, mechanical, metallurgy, chemical में दिया था। लेकिन यहाँ पर मुझे दिख रहा है दोनों, means B E B tech, B S C, तो यहाँ पर ही आप भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप बी ई बी टेक किए हो तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो आप प्लीज़ इसको चेक कर लेना। दूसरा है आपका डोमेन अप्लाइड। जैसे आप हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में चेक करोगे ना तो आपका डोमेन अप्लाइड फॉर ये जो है आपका ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा, फिर यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। Mode of education, mode of education का मतलब आप कहाँ कैसे पढ़े हो, देखो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। मीन्स कॉरेस्पॉन्डेंस और डिस्टेंस है, फुल टाइम है या फिर पार्ट टाइम। तो नोटिफिकेशन में ऐसा बोला गया था कि अगर कोई स्टूडेंट डिस्टेंस से पढ़ाई कर रहा है तो उनको वैलिड नहीं लिया जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है, इसका मतलब यहाँ पर लिया जा रहा है। अगर आप डिस्टेंस से हो तो डेफिनेटली आप फिल कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि क्या है इसका है, बट नोटिफिकेशन में ऐसा दिया नहीं था, डिस्टेंस एजुकेशन को यहाँ पर वैलिड नहीं माना था, लेकिन ऑप्शन में है तो आप प्लीज़ इसको चेक करके अगर आप डिस्टेंस एजुकेशन हो फिल कर दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। एग्जामिनेशन पास मीन जो आपका एग्जाम होगा, मतलब किस एग्जाम का, B B B S C, B tech या फिर डिप्लोमा इंजीनियर, कब आप पास किए हो वो आप फिल कर सकते हो। किस इंस्टीट्यूट से हो, ठीक है, क्या बोर्ड है आपका, ब्रांच कौन सा है, ईयर ऑफ पासिंग कौन सा है, आप यहाँ पर ही फिल कर सकते हो। और भी अदर फुल टाइम क्वालिफिकेशन है तो आप वहाँ फिल कर सकते हो, ऐसे कोई मैंडेटरी नहीं है। और हाँ, यहाँ पर ही जो सी जी पी है वो यहाँ पर ही कन्वर्ट कर देना परसेंटेज में, फिर आप दे सकते हो। दूसरा सर्टिफिकेट इस मीन that कि आपका अलग सर्टिफिकेट कुछ है या नहीं, वो यहाँ पर ही कर सकते हो। और यहाँ पर ही अपलोड सर्टिफिकेट भी कर सकते हो। Details of domain work experience, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर बोला ही गया है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि if you have multiple experience from 2017 to 2018, from 2018 to 2019, and then first mention 2018 to 2019, then from 2017 to 2018। अगर मान लेते हैं कि ऐसा एक्सपीरियंस है आपका दो साल का, तीन साल का, तो please avoid copy paste in application form fields. Copy paste मत करना, ठीक है, इन एप्लीकेशन फॉर्म फील्ड्स में। अब यहाँ पे देखो आपका ऑर्गेनाइजेशन आना चाहिए सबसे पहले, डिजाइग्नेशन ऑर्गेनाइजेशन आप कंपनी का नेम दे सकते हो। डिजाइग्नेशन क्या आपका रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी था, मीन्स आप डिजाइग्नेशन क्या थे वहाँ पर, बी डी एम थे, एज अ फिनांस इंजीनियर थे, या फिर कैसा भी काम आप इंजीनियरिंग में काम कर रहे थे, जो भी आपका डिजाइग्नेशन वो आप यहाँ फिल कर सकते हो। कब से आप स्टार्ट किए, कब तक थे उस कंपनी में, आप यहाँ दे सकते हो। और आपका डोमेन क्या था, और फिर नेचर ऑफ वर्क क्या है, मैक्सिमम 200 कैरेक्टर मैक्सिमम है तो मिनिमम आप यहाँ पे दे सकते हो, कोई इशू नहीं है यहाँ पर, ठीक है। इतना आप देख सकते हो। अगर आप ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हो तो प्लीज़ सब कुछ यहाँ पर ही फिल कर देना, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। अब और देखते हैं और इसमें क्या मैंडेटरी है। कैलकुलेट हेयर टू कैलकुलेट, ये क्या है कि आपका जो भी वर्क एक्सपीरियंस जितना भी आप किए तो यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हो।
ठीक। और यहाँ पर ही सेम वैसे ही है कि आप डिटेल्स ऑफ वर्क एक्सपीरियंस, अगर आप अदर दूसरा वर्क एक्सपीरियंस है, ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, इसको आप ज़रूरत नहीं है, अगर है तो कर सकते हो, वरना फिर नीड नहीं है इसका भरने का। बस इतना ही है फ्रेंड्स। और टोटल वर्क एक्सपीरियंस हमें कैलकुलेट कर लेना। और यहाँ पर ही इंपॉर्टेंट ये है कि आपका रिज्यूम ही अच्छा बनना चाहिए, राइट। आपका रिज्यूम जो है वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि रिज्यूम ही डायरेक्टली वो डाउनलोड करेंगे, आपका रिज्यूम को चेक करेंगे। तो रिज्यूम आपका स्मॉल मीन्स छोटा होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, इफेक्टिव होना चाहिए और सारा इन्फॉर्मेशन एक क्वाइट इन्फॉर्मेशन टाइप का होना चाहिए, ज़्यादा लेंदी भी नहीं होना चाहिए, राइट। एक अच्छा सा रिज्यूम आप बनाओ और इसको यहाँ पर ही चूज़ करके अपलोड कर देना। तो रिज्यूम भी आपको इफेक्टिव होना चाहिए ताकि वो तुरंत रिज्यूम खोल के आपका पूरा इन्फॉर्मेशन एक अच्छे से देख सके, राइट। और यहाँ पर ही चेक करके और नीचे में सबमिट का बटन होगा, प्लीज़ यहाँ पर ही सबमिट, जो भी आपका डेटा प्राइवेसी यहाँ पे चेक करके यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको ईमेल आईडी पे सारा कुछ आ जाएगा कि आपका एग्ज़ाम कब है और कब इसका इंटरव्यू वगैरह होगा। अभी तो इसका एग्ज़ाम के लिए नहीं बोला गया है, बट डेफिनेटली इसका एग्ज़ाम का डेट भी आ जाएगा, मैं आपको अपडेट कर दूंगा। और जो स्टूडेंट्स यहाँ पर ही फिल कर रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट कर देना यस नो करके, ताकि मैं उसका एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन भी करा सकूँ, ठीक है फ्रेंड्स। जो भी न्यू स्टूडेंट्स है, Telegram में, Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, प्लीज़ जाके वहाँ पर ही ज्वाइन कर लेना, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स वहाँ पे Tata Steel रिलेटेड ही सब स्टूडेंट्स है, तो आपको भी हेल्पफुल मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, ठीक है friends, have a nice day.